दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आजकल हम लोग अपने वीडियो सीरीज़ के माध्यम से निबंध के विषय पर चर्चा कर रहे हैं, जो कि आपके यूपीपीएससी की परीक्षाओं में स्पेशली अपर पीसीएस, beo और आरओ एआरओ की परीक्षाओं में पूछे जाते हैं निबंध। उन्हीं का एक समग्र विश्लेषण करते हुए हम लोग यह समझने की कोशिश कर रहे हैं कि आपकी परीक्षा में किस प्रकार के निबंध पूछे जा सकते हैं, हम लोग उसको किस प्रकार से बेहतर तरीके से अटेम्प्ट कर सकते हैं ताकि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्पिटिटिव एडवांटेज अपने कॉम्पिटिटर्स की तुलना में ले सकें और हम लोग मेंस की परीक्षा में निबंध के विषय में ज़्यादा अपने अंक बढ़ा करके और अंतिम रूप से चयनित हो सकें। तो इस बाबत हम लोग जो भी चर्चा कर रहे थे उसी के क्रम में आज हम लोग का विषय है कि निबंध की क्या ऐसी जो है भाषा हम लोग अपना सकते हैं, कैसे हम लोग एक आकर्षक भाषा लिख सकते हैं जो कि शुद्ध भी हो और अगर हमें उसमें जो है मतलब कैसे हम लोग उसको सीख सकते हैं। कई लोगों की भाषा जो है वो निबंध के मतलब आप कह सकते हैं कि कई लोगों की बहुत अच्छी जो है रिफाइंड लैंग्वेज नहीं होती है, जो शब्द चयन होता है उनका वो बहुत आकर्षक नहीं होता है। तो ऐसे में वो क्या करें, मतलब भाषा एक्चुअली होनी कैसी चाहिए, आज हम लोग इस पर बात करेंगे। उसके साथ ही हम लोग बात करेंगे कि अगर हमारी भाषा शैली जो है बहुत अच्छी नहीं है, अगर हमारे पास एक शब्दों का भंडार अच्छा नहीं है, तो उस कंडीशन में हम लोग क्या ऐसा करें जिससे कि हमारे जो है अभी हमारे पास समय है और उस तय समय के भीतर ही हमारी एक बेहतर तैयारी हो सके, ताकि अंतिम रूप से अपने परीक्षा के दिन हम लोग जिस निबंध को लिखें वो वास्तव में भाषा के स्तर पर बहुत आकर्षक हो सके। तो इस क्रम में देखिए, हमारी जो सबसे पहला अपना वीडियो था जो इस वीडियो सीरीज का, उसमें हम आपको बताए भी थे जो निबंध क्या और क्यों करके जो हमारा वीडियो था, उसमें हमने आपको बताया था कि निबंध जो है वो बेसिकली आपका निबंध दो बातों से मिलकर बनता है। एक तो ये है कि निबंध में विचार होते हैं, निबंध में विचार होते हैं और उसके साथ में उसकी भाषा होती है। मुख्यतः यही दो चीज़ें जो हैं वो आपका निबंध के कंटेंट हैं, आप ये मान के चलिए, ठीक है। निबंध में विचार कैसे होते हैं? विचार से मतलब कि आप कोई भी विषय आपको दे दिया जाता है, मान लीजिए आपको कुपोषण दे दिया गया है, दहेज प्रथा दे दिया है, कोई भी ऐसा विषय दे दिया गया, अब आप उसका डिस्कशन कर रहे हैं कि हाँ वो क्या है, वो क्यों है, वो कैसे है, उसके क्या कारण है, क्या उसके चुनौतियां हैं, क्या उसके समाधान है, क्या सरकार कर रही है, हम लोग क्या कर सकते हैं, जनता के स्तर पर आगे की राह क्या हो सकती है, इन सभी विषयों पर एक गहन विश्लेषण करते हुए आप लोग उस पर बात कर रहे होते हैं। तो ये बेसिकली विचार होते हैं, ठीक है। मगर ऐसा हो सकता है, ये संभव है कि आप ये जो विचार लिखें, अब चूंकि ये आप एक डिटेल्ड एनालिसिस करते हैं किसी भी विषय को, तो ये अपने आप में कोई रोचक नहीं होगा। दूसरा, मैंने आपको पहली क्लास में ये भी समझाया था कि निबंध जो है है भी थोड़ा जटिल किस्म का, मतलब उसमें अरोचक होने का या पाठक के ऊब जाने का खतरा हमेशा बना रहता है, क्योंकि उसमें कोई गेयता नहीं होती है, कोई छंद लय तो कि ये सब नहीं होता है। साथ ही वो जो है आ, मतलब इसके अलावा उसमें कोई चरित्र पात्र ये सब नहीं होते हैं, तो इस वजह से ये ऊब जाने का खतरा इसमें बहुत ज़्यादा रहता है। इसलिए आपके पास केवल एक ही उपाय रहता है और वो उपाय है भाषा के स्तर पर। यानी अगर आप अपनी भाषा आकर्षक रख लेंगे, अगर आप अपने निबंध की भाषा अच्छी रख लेंगे, तो फिर ये संभावना है कि आपका निबंध जो है वो पूरा पढ़ा जाएगा। ये पाठक के स्तर पर होता है, मतलब पाठक अगर जो है आपके निबंध को पूरा पढ़ता है तो मतलब आपका निबंध अच्छा है। इसी प्रकार से यहाँ पर पाठक जो है वो आपका एग्जामिनर है। अगर आपका एग्जामिनर आपको निबंध को मतलब आपकी भाषा अच्छी हुई तो वो आपको विचारों को पढ़ेगा। अगर आपकी भाषा ही नहीं अच्छी हुई, अगर भाषा में कोई उसको अलग सा कुछ मतलब अच्छा नहीं दिखा, तो फिर वो आपके विचारों पर क्यों जाएगा? तो फिर वो वैसे ही जो नॉर्मल एक मार्किंग पैटर्न होता है उसी पे नंबर दे देता है। तो इसलिए आप कोशिश कीजिए कि आप थोड़ा सा अच्छे जो है लेवल की भाषा रखें। अब वो कैसे रख सकते हैं, तो देखिए भाषा जो आपकी होनी चाहिए निबंध के लिए, तो निबंध की भाषा बेसिकली आपकी जो है सुरुचिपूर्ण होनी चाहिए, मतलब एक लोगों का उसमें आकर्षण बना रहे, रसात्मक होनी चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि बस अपनी बात को किसी भी तरीके से कह दिए और वो आपका मतलब वो पढ़ने में ही बहुत ज़्यादा बोरिंग हो जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो भाषा जो है वो आपकी बहुत ज़्यादा आकर्षक होनी चाहिए। अब ये भाषा आप जो है कैसी आकर्षक हो सकती है, आप ये सोचिए कि आप जो है कहें कि कैसी भाषा आकर्षक हो सकती है, तो आप ये बात खुद ही सोचिए कि आप अगर किसी का निबंध पढ़ें तो आपको कैसी भाषा अच्छी लगेगी। आपको वो भाषा अच्छी लगेगी जो आप बचपन में लिखते थे कि हाँ जो है गाय हमारी माता है, पूर्ण विराम, गाय जो है उसके चार पैर होते हैं, पूर्ण विराम, गाय के दो सींग होती है, पूर्ण विराम, गाय हमें दूध देती है, पूर्ण विराम, गाय राष्ट्रीय पशु, जाने क्या क्या सब अपना लिखते रहते हैं और वो छोटे छोटे सेंटेंस बनाते हैं। तो आपको वैसी भाषा अच्छी लगेगी। तो अगर आप ही को ये चीज़ नहीं अच्छी लग रही है, वो देखिए वो उस स्तर का हम लोग निबंध लिखते थे, पर अब हमारा वो स्तर नहीं है। अगर अब भी आप सोचें कि जो जैसे लोग कहते हैं कि बहुत सरल भाषा में लिखना चाहिए निबंध, ये वास्तव में ऐसा नहीं है। ना तो आपको बहुत सरल भाषा में लिखना है, ना आपको बहुत कठिन भाषा में लिखना है। आपको ऐसे भी शब्द नहीं लिख देने हैं कि वो जो आपकी परीक्षक है, जो आपकी कॉपियां चेक कर रहा है, वो ही मतलब उसका ही ईगो हर्ट हो जाए, उसको लगे कि यार ये शब्द तो मैंने भी नहीं सुना सुना। तो आप कोशिश कीजिए कि आप ना तो बहुत कठिन शब्दों का, बहुत क्लिष्ट शब्दों का प्रयोग करें। कई बार लोग ऐसा भी करते हैं, कठिन शब्दों के प्रयोग करने की वजह से वो मूल बात जो होती है उनकी वो ही ख़त्म हो जाती है, तो वैसा भी ना हो, ठीक है। वो मतलब अपनी जो बात कहना चाहते हैं वही नहीं कह पाते हैं और केवल वो शब्दों का आडंबर दिखाते रहते हैं कि हाँ मुझे ये शब्द आते हैं, ये शब्द आते हैं, तो ये आपको नहीं करना है। दूसरी बात कि आप जो है बहुत सरल शब्द भी ना रखिए, ठीक है, एक मध्यम मार्ग बना के रखिए। अतिवाद किसी भी चीज़ का अच्छा नहीं होता, ठीक है। अति सर्वत्र वर्जयेत, अति का जो है हर जगह वो वर्जना की जाती है, वो बुरी मानी जाती है, ठीक है।
तो आप ये खुद सोचिए कि ऐसी भाषा तो वहाँ पर नहीं चलेगी। आपका शब्द चयन अच्छा हो, ठीक है, आपका जो भाषा हो उसमें गागर में सागर वाली प्रवृत्ति हो, सटीक शब्दावली हो, सारगर्भित हो, ऐसी कुछ एक भाषा आपको होनी चाहिए। बहुत कठिन ना हो और बहुत सरल भी ना हो। अब मान लीजिए कि अब आपसे पूछा जाए कि कविता क्या है, तो आप वो वाली भाषा दे दें कि कविता शब्दों की अदालत में मुजरिम के कटघरे में खड़े बेकसूर व्यक्ति का हलफनामा है, तो आपको सुनने में तो अच्छा लगेगा कि हाँ कुछ तो मतलब अच्छा कहा गया, पर वो समझ में नहीं आएगा। तो जब समझ में ही नहीं आएगा, आप खुद ही नहीं समझ रहे हैं और दूसरों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वहाँ पे आपका वो तरीका फेल हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर कोई आपको पूछ ले कि नहीं कवि एकदम सरल शब्दों में बतानी है, तो आप वहाँ पे ये नहीं कह सकते नहीं कविता बहुत मज़ा आता है पढ़ने में, बहुत अच्छी चीज़ है, तो ऐसा भी नहीं कह सकते हैं। तो आपको एक मध्यम मार्ग लेकर, तो कुल मिला के आपकी भाषा जो है वो एक ऐसी भाषा होनी चाहिए जो कि मतलब पाठक के सीधा दिल में पहुंचे, उसके दिल पे ही सीधा वो लगे कि हाँ मतलब कुछ तो अच्छी बात कही गई, वो जो है उसके आ, उसको बहुत आकर्षित करे। ठीक है। दूसरी बात, एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जो आपकी भाषा होती है वो हर प्रकार के निबंधों में एक ही तरह की नहीं हो सकती है। मतलब अगर आपका विषय जो है वो कोई टेक्निकल है, मान लीजिए कि आपका विषय जो है वो फॉर एग्जांपल जैसे आपका विषय है सेज, स्पेशल इकोनॉमिक जोन, एक बार पूछा गया है, ठीक है, विशेष आर्थिक क्षेत्र, या फिर मान लीजिए पूछ लिया जाता है ब्लॉक चेन टेक्नोलॉजी, या मान लीजिए जैसे पूछ लिया जाता है क्रिप्टो करेंसी, इसके बारे में पूछ लिया जाता है। तो अब यहाँ पर भाषा आपकी थोड़ी सी उसमें टेक्निकल होना चाहिए, मतलब आप उसको टेक्निकल शब्दों में समझाएं तो थोड़ा सा अच्छा माना जाता है। आप उसमें कुछ एक ऐसे शब्द प्रयोग कीजिए जो कि उस विषय के जानकार लोग जानते हैं, वो आपसे उसमें अपेक्षा की जाती है। आप उसको एकदम जनरल भाषा में ना लिखिए, ठीक है। लेकिन ये हर प्रकार के विषय में ऐसा नहीं काम करता है। तो जो टेक्निकल विषय हैं उनमें आप थोड़ी सी टेक्निकल भाषा यूज कीजिए, और ऐसी भाषा के लिए, और साथ में जो आपको इधर विचार देने हैं तो विचार के लिए और ऐसी भाषा, इसके लिए तो आपका जीएस का पोर्शन है। आपका जीएस जो है आप प्री में भी पढ़ते हैं और मेंस में भी पढ़ते हैं, जो ऑब्जेक्टिव पैटर्न में आप पढ़ते हैं। जितनी आप लोग जीएस पढ़ेंगे तो निबंध के लिए आपको उतने ही ज़्यादा विचार जो है वो अपने आप मजबूत होते जाते हैं। जिनकी जीएस अच्छी रहती है उनको निबंध का मेन बॉडी में सोचने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती ही नहीं, एक्सेप्ट ये हमारा जो साहित्य और संस्कृति वाला जो निबंध होता है, साहित्य और संस्कृति में बेशक ऐसी ज़रूरत होती है कि आपको कुछ अतिरिक्त बातें भी आपको मेन बॉडी के लिए चाहिए, परंतु उसके अलावा जितने भी तरह के आठ आठ के आठों तरह के जो निबंध होते हैं उसमें आपको काफ़ी सारा कंटेंट आपको जीएस पढ़ने मात्र से ही उपलब्ध हो जाता है, उसमें बहुत अतिरिक्त मेहनत नहीं करनी है। इसके साथ ही जो टेक्निकल शब्दों की भाषा है वो भी आपकी इससे विकसित हो जाएगी। परंतु क्या करें उसका जिसका जो है अन्य मतलब टेक्निकल के अलावा जो विषय आते हैं उनमें हम लोग अपनी भाषा का विकास कैसे करें, मतलब बहुत अच्छे जैसे हम शब्दों का प्रयोग कैसे करें, इस पर अगर बात करें तो इस पर देखिए एक तरीका तो आपका ये है कि आप एडिटोरियल पढ़िए, ठीक है। आपको इससे अब दो चार होना पड़ेगा। ये सब चीज़ें हो सकता है आप अभी इसको रेगुलरली ना कर रहे हो, लेकिन अब आपको इसको पढ़ने की ज़रूरत है। और जब मैं एडिटोरियल की बात कर रहा हूँ तो मतलब मैं मूल एडिटोरियल की बात कर रहा हूँ। यहाँ पर मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप जो है किसी एक पर्टिकुलर कोचिंग की कोई ऐसा एडिटोरियल एनालिसिस आ रहा है उसको देखिए। एनालिसिस की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, आपको मूल एडिटोरियल पढ़ना है। और यकीन मानिए आपकी परीक्षा के लिहाज से आप चाहे मेंस आंसर राइटिंग कर रहे हो या फिर essay writing कर रहा हो, इन दोनों के लिहाज से आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप मूल जो आर्टिकल्स जो पेपर में आते हैं उनको पढ़िए। अब चूंकि यहाँ पे हिंदी का है, हमारा हिंदी में निबंध लिखना है, तो हिंदी में हम इसको कैसे करें? हिंदी में तो एक धारणा बनी हुई है, बहुत अच्छे आर्टिकल आते नहीं हैं, तो ऐसा नहीं है। पहली बात कि जैसे जो लोग हिंदू और ये सब पढ़ने में नहीं सक्षम हैं वो लोग क्या करें, तो ऐसा अब मेरी समझ से ऐसा कोई उनके पास बहुत ज़्यादा रोने के विषय है नहीं। और हमने इसमें अपना एक इनिशिएटिव भी शुरू करने जा रहे हैं जिसमें हम लोग आ, हो सकता है जब तक ये वीडियो आए तब तक ये इनिशिएटिव शुरू भी हो गया हो। छठ पूजा के अगले दिन से बेसिकली एक नवंबर से हमारे पास जब टाइम रहेगा तब से हम इसको जो है शुरू कर रहे हैं, जिसमें आपको विभिन्न जो भी हिंदी के महत्वपूर्ण न्यूज़पेपर हैं, चाहे वो बिजनेस स्टैंडर्ड हो, उसका जो हिंदी वर्जन आता है, या फिर आपका दैनिक भास्कर हो, दैनिक जागरण हो, या हिंदुस्तान में कई बार कुछ अच्छे ऐसे लेख आ जाते हैं, जनसत्ता हो, तो इन सभी के जो भी एडिटोरियल होते हैं, जो आर्टिकल्स आते हैं, उनमें जो भी आपके एसे के लिहाज से महत्वपूर्ण होगा और साथ ही जो पीसीएस मेंस के लिहाज से महत्वपूर्ण होगा, उन सभी को मैं दे दूंगा, वो भी अंडरलाइन करके। तो आपको अगर पूरा आर्टिकल पढ़ना है तो आप पूरा पढ़िए, और नहीं तो अंडरलाइन किया हुआ पढ़ना है, आपके पास नहीं भी समय है किसी दिन, तो आप केवल अंडरलाइन किया हुआ भी पढ़ के अपना काम चला सकते हैं। उससे आपको ये बेनिफिट होगा कि पहला तो आपके पास कई सारे जो है जीएस वाले पॉइंट्स बढ़ जाएंगे, आपके पास जो विचार हैं वो बढ़ जाएंगे, कई सारे ऐसे फॉडर पॉइंट्स आपको मिल जाएंगे जो आप अपने निबंध वगैरह में कोट कर सकते हैं कि अच्छा ये योजना चली, ये ये ऐसा करके उसको आप लिख सकते हैं, अलग अलग विचार मत प्रकट कर सकते हैं। उसके साथ ही उसको पढ़ने से आपकी भाषा भी बहुत दुरुस्त हो जाएगी, क्योंकि जब भी आप कोई अच्छी चीज़ लिखना चाहते हैं तो उसके लिए अच्छा पढ़ना भी ज़रूरी है, ठीक है। जैसे अगर आप अच्छी कविता लिखना चाहते हैं तो अच्छी कविता पढ़ना भी ज़रूरी है। कई लोग बिना पढ़े ही अच्छी लिखना चाहते हैं, तो उन लोग के लिए ये तरीका जो है बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो एडिटोरियल आप लोग पढ़िए हिंदी का। हिंदी में कई सारे अखबार हैं जो काफ़ी अच्छा निकालते हैं। स्पेशली अगर हम लोग बात करें जनसत्ता का जो लैंग्वेज होती है, केवल लैंग्वेज की बात करें, हालांकि वो थोड़ा सा मतलब उसका जो झुकाव है वो एंटी गवर्नमेंट ज़्यादा रहता है, तो वो तो मैं नहीं रिकमेंड करूँगा।
लेकिन भाषा के स्तर पर उसकी भाषा जो है वो आपके निबंध के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको उसको पढ़ना चाहिए। मैं उसमें से आपके लिए ये चीज़ अवेलेबल करा दूंगा डेली बेसिस पे। उसके बाद देखिए एक तरीका ये भी हो सकता है कि आप A I R all India radio वाला जो रहता है उसको आप सुन सकते हैं। उसकी जो भाषा रहती है वो भी काफ़ी उच्च स्तर की रहती है। उसमें आप लोग जो है उसका कोशिश कीजिए कि जो समाचार संध्या आती है, यानी सुबह का ना सुन के आप शाम वाला सुनिए तो वो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा। कोशिश करूंगा कि मैं इसका लिंक दे दूंगा, अगर इसमें जो है आ, मतलब कोई कॉपीराइट का इशू नहीं होगा तो मैं टेलीग्राम पे इसको शेयर भी कर दिया करूंगा डेली बेसिस पे। और इस बारे में मैं ए I R के अपने फ्रेंड्स से बात कर लूँगा, वो मुझे ज़्यादा अच्छे से गाइड कर सकेगा। तो ए I R की जो भाषा रहती है वो आपकी निबंध की भाषा को दुरुस्त करने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है, ठीक है। और साथ ही आपकी जीएस के जो मजबूत करेगी सो तो है ही। तो आपको एक ओवरऑल तैयारी लेकर चलना है, ठीक है। तो उसमें आपको विचार भी मिलेंगे और भाषा भी मिलेगी, एडिटोरियल और ए I R. इसके साथ ही आप जो टॉपर्स कॉपी हैं, टॉपर्स कॉपी, तो आप टॉपर्स कॉपी को भी जो है वो आप फॉलो कर सकते हो, उनका तरीका देख सकते हैं कि वो लोग कैसे लिखते हैं। यह भी मैं अपने जो है टेलीग्राम ग्रुप पे आप लोगों को उपलब्ध कराता रहूँगा समय समय पे, जिसमें कि आप लोग ये समझ सकें कि हमें कैसा लिखना है और उन्होंने कैसा लिखा था। तो इसको भी वैसे तो आप लोगों को जो भी मॉडल ऐसे भी दिया जाता है वो भी ऑलरेडी जो सेलेक्टेड लोग हैं या जो आपको डेली बेसिस पे जो क्वेश्चन के आंसर दिए जाते हैं मेंस के, वो भी आपके जो सेलेक्टेड लोग हैं वो ही लिखते हैं। तो इसलिए वो टॉपर्स कॉपी भी मैं अवेलेबल कराता रहूँगा। उसके साथ ही देखिए एक और चीज़ है कि आप लोग जो वोकैब तैयार करते हैं हिंदी ऑब्जेक्टिव में, वोकैब का मतलब वोकैबलरी जो हिंदी ऑब्जेक्टिव में आप लोग तैयार करते हैं, जैसे आपका वाक्यांश के लिए एक शब्द हुआ, पर्यायवाची शब्द हुआ, विलोम शब्द हुआ, तत्सम तद्भव हुआ, विशेषण विशेष हुआ, ये सारी चीज़ें जितनी भी हैं वो सब की सब आपकी यहाँ पर काम आएंगी। तो यहाँ पर जब आप भाषा लिखें तो उन सब का बखूबी प्रयोग करें, ठीक है। उन सब का आप प्रयोग करेंगे, आप उसको पढ़ किस लिए रहे हैं, केवल पेपर निकालने के लिए थोड़ी ना पढ़ रहे हैं, आप उसको कोशिश करें कि आप उसको डेली लाइफ में भी यूज करें अपने, ठीक है। तो ऐसे शब्दों का जब आप प्रयोग करेंगे तो वो जो है आपकी भाषा एक उच्च कोटि की भाषा वहाँ पर प्रतीत होगी जब आप उसको अपने निबंध में लिखेंगे, ठीक है। तो ये हमारा एक ओवरऑल था कि आप भाषा को डिस्कस, आप भाषा को अगर अच्छा करना चाहते हैं, अपने निबंध की भाषा को सुधारना चाहते हैं, पहली बात तो सुधारना बहुत ज़रूरी है। तो आज का जो ओवरऑल निष्कर्ष था वो ये था कि आपको विचारों के स्तर पर जो भी मेहनत करनी है वो आप लोग को जीएस जैसे जैसे अच्छी करेंगे वैसे वैसे आपको विचार तो बेहतर हो ही जाएंगे। साथ में जो टेक्निकल जो विषय के निबंध होते हैं उनके लिए आपको भाषा बहुत अच्छी मिल जाएगी यहाँ से जीएस पढ़ने से। उसके अतिरिक्त आप भाषा के विकास के लिए आप ये कर सकते हैं कि आप एडिटोरियल पढ़िए, एआईआर सुनिए, टॉपर्स कॉपी, वोकैब, इन सब का प्रयोग भी अपने निबंधों में करते रहें। अभी आपके पास पर्याप्त समय है, अभी आपके पास ठीक ठाक समय है कि मतलब आप लोग निबंध में इस तरह की गतिविधियों को अपना सकते हैं, इसीलिए मैंने ये बात आपको पहले ही बता दी गई है। मतलब प्री के पहले ही आपकी ये क्लास लेके ये समझा दिया गया है कि आपको इस दिशा में आगे बढ़ना है, क्योंकि अब आप ये सोचिए कि आपका प्री हो गया और उसके बाद आप प्री का रिजल्ट आया, तब आपको लगा कि नहीं अब तो मेंस की तैयारी करनी है। उस समय पे अगर आप सोचें कि आपकी भाषा दुरुस्त हो जाए और साथ में आप अच्छा लिखने भी लगे, तो उस समय भी इतना टाइम ही नहीं होता कि आप जीएस भी पढ़ सकें और हिंदी भी पढ़ सकें और ये सब मतलब सारी चीज़ें समेट पाएँ, इतना टाइम नहीं रहता है। तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि थोड़ा थोड़ा आप इसको अभी लेकर चलिए, ज़्यादा नहीं, केवल एक एक घंटे भी अगर आप निबंध के लिए पर डे निकाल लिए तो आपका ओवरऑल जो रिज़ल्ट रहेगा, जो फाइनल रिज़ल्ट रहेगा, चूंकि वो पूरा मेंस के ही नंबर पे बेस्ड रहता है, इसलिए जो फाइनल रिज़ल्ट रहेगा उसमें आपको ये निबंध विषय कम से कम 10-12 नंबर का अतिरिक्त वेट आपको फ़ायदा दिला देगा। तो इसलिए आप इसमें एक अच्छी तैयारी करके चलिए तो आपका उसमें बहुत ज़्यादा लाभ होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन करते हुए। तब तक के लिए नमस्कार।